Hello friends, I am Ajay Sharma, Assistant Professor in Biyani Group of Colleges, welcomes you on behalf of Guru Kpo. Today I am presenting my lecture on create table. सबसे पहले हम लोग बात करते हैं create table की। create table जब भी हम लोग यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है हमें नई table बनानी है, या हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि कोई भी नई table बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं create command का, और create के साथ में table हमें बनानी है तो create table लिखेंगे। बात करते हैं हम लोग सिंटैक्स की। इस सिंटैक्स में क्या है, सबसे पहले create table, table का नेम, इसके बाद कॉलम, जिस कॉलम, जो भी कॉलम हमें बनाना है उसका नाम, उसका data type, उसका साइज, और उस पर अगर हमें कोई कंस्ट्रेंट लगाना है तो वो। यहाँ पर दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो होता है कॉलम का नेम और एक होता है उसका data type. कॉलम का साइज कुछ केस में कंपलसरी होता है और कुछ केस में ऑप्शनल होता है। जैसे अगर हम लोग अपनी table बना रहे हैं और उसमें हम लोगों ने data type यूज़ कर रखा है वेरकैर टू, तो उस केस में हमें साइज़ देना कंपलसरी है। लेकिन अगर हमने डेट यूज़ कर रखा है या नंबर यूज़ कर रखा है या कैर यूज़ कर रखा है तो वहाँ पर साइज़ देना कंपलसरी नहीं होता है। कैर के केस में डिफ़ॉल्ट वैल्यू वन होती है और अगर हम कैर यूज़ करते हैं तो हम साइज़ दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, और अगर हमने नहीं दिया है तो उस केस में डिफ़ॉल्ट साइज़ वन होगा और वो वन लेगा। ज़्यादा अगर हमें देना है तो हमें उसको वहाँ पर लिखना पड़ता है। सेकेंड नंबर पर बात करते हैं, जैसे हम लोगों ने फर्स्ट कॉलम बनाया, सेम यही मेथड रहेगा। मल्टीपल कॉलम्स के लिए जितने भी हमें कॉलम बनाने हैं वो सारे के सारे सेम रूल को फॉलो करते हैं। ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आप हर कॉलम पर constraints बनाएं। ऐसा हो सकता है कि एक table में कुछ कॉलम्स हैं जिन पर constraints लगे हैं और कुछ कॉलम ऐसे भी हैं जिन पर constraints नहीं लगा है। एग्जाम्पल के थ्रू इनको देखते हैं। सबसे पहले create table E one, employee number, number four, E name, varchar two, ten, D O J, date. इस केस में क्या हो रहा है कि ई वन नाम की एक table बनेगी जिसमें एम्प्लॉय नंबर एक कॉलम है, उस कॉलम का data type नंबर है और उसका साइज है four. Same employee name second column है, वेरकर टू उसका data type है और उसका साइज है टेन। इसी तरीके से डी ओ जे हमने एक कॉलम लिया है डेट ऑफ ज्वाइनिंग के लिए और उसका टाइप रखा है डेट। डेट पर हम लोग साइज नहीं देते हैं तो इसलिए हमें यहाँ पर साइज नहीं देना है। तो कुल मिला के इस table में तीन कॉलम्स होंगे, एक तो एम्प्लॉय का नंबर, एम्प्लॉय का नेम और उसका डेट ऑफ ज्वाइनिंग। इस वाले एग्जाम्पल में हमने एक भी constraints नहीं लगाया। सिंटैक्स में हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर कॉलम का नेम, उसका data type, उसका साइज और constraints, चार चीज़ें होती हैं। ये दोनों देने कंपलसरी हैं तो ये दोनों देना ऑप्शनल है, तो यहाँ पर हम लोगों ने ऑप्शनल वाले पार्ट को छोड़ दिया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड एग्जाम्पल की। Example two, create table E two. इसमें हम लोगों ने एम्प्लॉय नंबर कॉलम बनाया, नंबर टाइप का फोर, और इस पर constraints लगाया है प्राइमरी की। तो इस केस में जो एम्प्लॉय नंबर कॉलम होगा वो प्राइमरी की बन जाएगा। प्राइमरी की मीन्स ना उसमें डुप्लीकेट वैल्यू जाएगी ना उसमें नल जाएगा। सेकंड, एम्प्लॉय का नेम वेरके टू टाइप का है, टेन उसका साइज है और इस पर लगाया है not null. Not null constraint का मतलब इस कॉलम को हम खाली नहीं छोड़ सकते, तो जब भी कोई table में नया रिकॉर्ड एंटर होगा तो ना तो प्राइमरी की खाली छोड़ सकता है ना ही not null constraint. तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि इस table में दो कॉलम हैं, एक तो एम्प्लॉय नंबर और एक नेम, जिनमें वैल्यू डालना कंपलसरी है।
थर्ड कॉलम है सेल, नंबर टाइप का बनाया, साइज उसका फाइव रखा, चेक कंडीशन लगाई है कि सैलरी टेन थाउजेंड रुपीज़ से कम या उसके बराबर होनी चाहिए। तो जब भी कोई table में नया रिकॉर्ड इंसर्ट होगा तो उसकी सैलरी टेन थाउजेंड रुपीज़ तक होनी चाहिए, उससे कम होगी तो भी चलेगा, लेकिन अगर उससे ज़्यादा होगी तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, उस केस में एक एरर आ जाएगा। नेक्स्ट फ़ोन नाम का कॉलम लिया है, नंबर टाइप का टेन यूनिक। फ़ोन नंबर के केस में हम लोगों ने यूनिक कंस्ट्रेंट लगाया है, मीन्स फ़ोन नंबर की वैल्यू डुप्लीकेट नहीं हो सकती, हर पर्सन का नंबर यूनिक होगा, तो उस केस में जो भी वैल्यूज़ हैं वो सबके सब यूनिक होनी चाहिए और हर पर्सन का नंबर अलग होगा। इस तरीके से इस table में चार कॉलम्स बने और उन पर हमने कंस्ट्रेंट लगाए हैं। ये वाले कंस्ट्रेंट जो हैं इनको हम बोलते हैं कॉलम लेवल कंस्ट्रेंट, क्योंकि हम लोगों ने हर कॉलम के साथ में एक कंस्ट्रेंट लिखा है, तो ये सारे constraints कॉलम लेवल constraints हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं लास्ट एग्जाम्पल की, create table ई थ्री। इसमें एम्प्लॉय नंबर, नेम, फोन और सैलरी वही कॉलम्स हैं जो हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ किए थे। डिफरेंस इसमें यह है कि यहाँ पर हम लोगों ने पहले सारे कॉलम्स के नाम लिखे और उसके बाद constraints के नेम लिखे। ऐसा हम लोग करते हैं तब जब हमें अपनी table में table लेवल कंस्ट्रेंट बनाने हो। table लेवल कंस्ट्रेंट का रूल ये होता है कि पहले सारे कॉलम्स के नाम लिखते हैं, उसके बाद constraints के नेम लिखते हैं। जैसे इस केस में हुआ कि यहाँ पर तो सारे कॉलम्स, उसका data type, उसका साइज लिखा, और जब सारे कॉलम्स कंप्लीट हुए तो लास्ट में हम लोगों ने constraints लिखने स्टार्ट किए। सबसे पहले प्राइमरी की वो लगाया एम्प्लॉय नंबर पर, यूनिक लगाया फ़ोन नंबर पर और चेक लगाया सैलरी पर। इस वाले एग्जाम्पल में और इस वाले एग्जाम्पल में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मेन चीज़ ये है कि यहाँ पर जो constraints हम लोगों ने यहाँ पर table लेवल पे लगाए हैं वही कंस्ट्रेंट यहाँ पर कॉलम लेवल पे लग रहे हैं। table लेवल कंस्ट्रेंट के साथ में एक रूल होता है कि हम लोग not null constraint को कभी भी table लेवल पर नहीं लगा सकते। जब भी table में not null लगेगा तो वो कॉलम लेवल पर ही लगेगा, वो कभी भी table लेवल पर नहीं लग सकता। जैसे इस वाले केस में हुआ था कि यहाँ पर हम लोगों ने ई नेम कॉलम पर not null लगाया, तो क्योंकि ये एक कॉलम लेवल कंस्ट्रेंट है तो कॉलम के साथ में चल गया, लेकिन हम लोगों ने उसको यहाँ पर नहीं लगाया। अगर हमने यहाँ पर table लेवल पर not null लगाया तो उस केस में एरर रिटर्न होती है। Thank you, thank you and thank you for listening me. For more details please visit our website w w w dot Guru Kpo dot com.